नमस्कार न्यूजब तक की विशेश रिपोर्ट लेकर हम फिर आजिर हैं और आज का हमारा मुद्दा है कैंसर बिल्कुल नाम सुनते ही लोग सहम से जाते हैं एक ऐसी बिमारी है जिससे पूरा विश्व परिशान रहता है भारत में भी लगातार इसके आंकड़े बढ़े हैं चाहे छोटे हों बढ़े हों बुजुर्ग हों किसी भी उम्र में किसी भी व्यक्ति को ये रोग हो सकता है और इसके इलाज में लोगों के परिवार तबाह हो जाते हैं घर बार तक बिग जाते हैं दगवान करे किसी को भी ऐसा रोग का सामना न करना पड़े लेकिन अभी तक कैंसर को इलाज को लेकर मुख रूप से मुंबई को ही चिकिस्टा का केंद्र माना जाता था क्योंकि वहाँ पर टाटा मेमोरियल जैसे बड़े कैंसर हॉस्पिटल हैं और वहाँ सुभिधाएं हैं लेकिन इतना क्राउड होता है इतनी भीड हो जाती है कि वहाँ महिनों नंबर नहीं आता और मरीज मौत के मुँ में समा जाता है तक्काल इलाज संभव नहीं हो पाता एदराबाद और भी जगे कई प्राइवेट हॉस्पिटल हैं जहां पर कैंसर का इलाज होता है सरकारी हॉस्पिटल हैं लेकिन वो सुभिधाएं नहीं मिल पाती और इलाज भी बहुत महिंगा होता है जो सबसे दूर होता है इसी करम में हम आपको बता दे कि अब 36 गड़ की राजधानी रायपूर में नया रायपूर जो नया छेत्र डबलप हो रहा है वहां वर्ड क्लास कैंसर हॉस्पिटल खुल गया है जिसको बालको मेडिकल सेंटर के नाम से जानते हैं और ये वेदान्टा फाउंडेशन की एक यूनिट है जो हॉस्पिटल के छेत्र में काम कर रही है यहां बहुत ही सस्ते दामों पर कैंसर का इलाज होता है और वर्ड के टॉप क्लास ऑनकोलाजिस्ट कैंसर विशेसग डॉक्टर इस मेडिकल सेंटर में है साथ ही किसी भी प्रकार का कैंसर हो उसका इलाज यहां होता है सभी प्रकार की जाचे होती है और बहुत ही कम दामों पर यहां पर इलाज किया जाता है कैंसर को मात दे चुकी फिल्म अबनेत्री मनीसा कोईराला भी यहां पर विजिट कर चुकी है और उन्होंने यहां की बेवस्थाओं को सराहा भी है कम दामों पर मुंबई जैसे बड़े शहरों के तर्जु पर यहां इलाज दिया जाता है और कई मरीज यहां से ठीक भी हुए है दिन प्रति दिन बालकों में नए परिच्छन किये जा रहे हैं और लगातार यहां पर कैंसर के जो मरीज हैं वो अधिक से ठीक भी हो रहे हैं हमारे बिंद छेतर सतना रिवा सीधी सहडोल सिंगरोली पन्ना चहतरपुर खासकर की मद प्रदेश में ऐसी कोई अभी सुविधा नहीं है मद प्रदेश वासियों के लिए उत्तर प्रदेश वासियों के लिए और पूरे भारत वर्स के लिए एक ऐसा सेंटर है जहां पर महिनों नंबर नहीं लगाना पड़ता और ततकाल इलाज की सुविधाई मोगिया करे जाती है यहां पर सरकारी योजनाओं के तहट पात्र लोगों का भी इलाज किया जाता है हमारे स्क्रिंग पर बालको मेडिकल सेंटर के नंबर डिस्पले हो रहे हैं नंबर भी डिस्पले हो रहा है यदि आप किसी ऐसी बिमारी से पीडित है यदि आपको संका है तो निश्चित रूप से इस सेंटर में जाकर आप ततकाल इलाज करवा सकते हैं जहां आपको 20 सुस्तरी सभी सुविधाएं जो मुंबई, दिल्ली और बड़े शहरों जैसी मिलती हैं वहाँ पर मिलेंगी और निश्चित रूप से आग का सस्ता और अच्छा इलाज होगा बालको की वेफ साइट को भी आप लॉगिन करके इसके बारे में जान सकते हैं हमारी निउस का उद्देश यह था कि अधिक से अधिक ऐसे मरीज जो बाहर नहीं जा सकते या बहुत गरीब तपके से आते हैं इस सेंटर में जाकर अपना इलाज कर सकते हैं धन्यवाद यह थी निउजब तक की विशेश निपोर्ट मैं निउजब तक से वरुन शर्मा झाल